आज मैं आप लोग के सामने मशरूम की एक नई रेसिपी लेकर के आई हूँ, जिसे बनाना तो बहुत ही इजी है, लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही कमाल का है। ये एक स्टार्टर रेसिपी है और इसका नाम है रवा मशरूम। जी हाँ, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही लाजवाब है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं।
hello friends, मैं हूं नेहा और tasty food with neha में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
रवा मशरूम बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 200 ग्राम मशरूम। इसे मैंने पानी से अच्छे से धो करके इसके थोड़े बड़े बड़े पीसेस काट लिए हैं। वैसे आपकी मर्जी है कि आप इसे बड़े पीस में बनाना चाहते हैं या छोटे पीस में, मैंने थोड़े बड़े लिए हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ मैदा। तो मैं यहाँ पे घर का जो चम्मच होता है, नॉर्मल जो चम्मच, मैंने उस चम्मच से तीन चम्मच इसमें मैदा डाला है। अब उसी चम्मच से मैं इसमें डाल रही हूँ चार चम्मच सूजी, जिसे हम रवा भी कहते हैं। तो ये देखिए, सूजी डालने के बाद अब ये मैंने वन टीस्पून लिया है जिंजर गार्लिक पेस्ट। इसके बाद हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर कलर आने के लिए, और ये हाफ टी स्पून मैंने लिया है garam masala. अब ये मैंने लिया है वन टीस्पून ऑरिगेनो। अगर आपके पास ये ना हो तो आप मिक्स हर्ब ले सकते हैं या फिर आप कसूरी मेथी भी ले सकते हैं। अब चम्मच की मदद से हम इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून नमक। आप स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसे हम थोड़ा गीला कर लेंगे, जिससे जो हमने इसमें सूखे मसाले डाले हैं और सूजी मैदा जो डाला है वो अच्छे से मशरूम में चिपक जाए। पर ये देखिए फ्रेंड्स, ये थोड़ा ड्राई लग रहा है, तो जो सूजी बची थी मैं ये पूरा सूजी इसमें डाल दे रही हूँ। ये लगभग तीन चम्मच और हैं, तो इसे भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब ये देखिए, थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम अच्छे से इसे ऐसा बनाएंगे कि ये मशरूम में अच्छे से लग जाए। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से। अब हम कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है, थोड़ा ही तेल डालना है, क्योंकि मशरूम को फ्राई करने में हमें ज़्यादा तेल नहीं लगेगा। अब ये देखिए, इस तरह से मशरूम को हमें पूरा इस बैटर में लपेटना है। अब इसके बाद ऑयल में हम इसमें डालेंगे। ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नॉर्मल होना चाहिए, ताकि हमें इसे आराम से धीरे धीरे सेकना है मीडियम फ्लेम पर। अब तीन से चार बार पलट पलट करके हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। इससे क्या होगा, जो हमारा मशरूम होगा वो बहुत अच्छा कुरकुरा बनेगा। तो ये देखिए, फ्राई करने के बाद हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट पर।
सारे मशरूम को इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा रवा मशरूम बन करके रेडी है। देखा आपने कितनी जल्दी बन करके ये तैयार हो गया। अब आप इसे सॉस के साथ ले सकते हैं या फिर आप किसी हरी चटनी के साथ ले सकते हैं। ज़रूर अपने घर पे ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.